Hello everyone, I hope you all are safe and healthy. In today's session, we are going to start with the examples of this chapter, Dissolution of a Partnership Firm. Okay, यहाँ पे Illustration नंबर टू से लेके Illustration नंबर जो भी आपका एंड होता है वहां पे, प्लस एग्जाम्पल में सेवन एग्जाम से एग्जाम्पल से लेके एंड तक जितने भी एग्जाम्पल है उसमें से बोर्ड में कुछ भी नहीं आने वाला। तो आपको प्रिपेयर क्या करना है, सिर्फ question number four, question number five and question number six of exercise. अब क्वेश्चन नंबर फोर में भी देखो तो आपके पास वन से लेके फोर तक तो थियरी है, और फोर के बाद जो भी fifth, six and seven point question number four में स्टार्ट हो रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, इसको हम डिटेल में इस सेशन में देखेंगे। उसके बाद question number five and question number six, जहां पे सिर्फ आपको जनरल एंट्री पास करनी है, वो एग्जाम्पल आने वाले हैं, तो उसकी हम थोड़ी तैयारी कर लेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो पूरा ये सेशन बस हम इसमें डिवाइड करेंगे कि जितना हमको एग्जाम में आने वाला है हम सिर्फ उतना ही करेंगे, ज्यादा मेहनत इस चैप्टर में नहीं करेंगे। पूरे एक दिन का ही मामला है, एक दिन में पूरा चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा और आपको पता भी चल जाएगा। पर यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उसको मैं आपको फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि ठीक से करना। जैसे कि क्वेश्चन नंबर फोर में जो फाइव नंबर का क्वेश्चन है, that is the most important one, याद रखना कौन सा, फाइव नंबर का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर में पेज है आपका थ्री हंड्रेड एंड इलेवन नंबर का पेज, याद रहेगा। यहाँ पे जो आपको क्वेश्चन दिया है that is the most important one. क्या दिया है उसमें, तो एक आपको बैलेंस शीट बनानी है और उसके हिसाब से ओपी, ओपनिंग कैपिटल फाइंड करना है ए और बी का। तो सबसे पहले बैलेंस शीट को ड्रॉ कर देते हैं और उसके बाद उनका ओपनिंग कैपिटल फाइंड आउट करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे मैंने पूरी एक बैलेंस शीट बना दी है, capital amount, assets amount. Okay, अब क्वेश्चन को पढ़ते हैं और उसको सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। Total assets are one lakh fifty thousand of a firm A and B. यहाँ पे क्या दिया है, आपके फर्म में टोटल असेट्स कितनी है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब टोटल असेट्स का मतलब क्या हुआ कि फिक्स असेट्स और करंट असेट्स को मिला के आपके पास क्या हो रहा है, टोटल वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का फंड हो रहा है। ओके, तो अगर आपको इसको इजी वे में लिखना हो तो मैं क्या कर सकता हूं, यहाँ पे दोनों का टोटल, तो मैं आउटर कॉलम में जो भी वैल्यू आएगी वो लिख सकता हूं। तो टोटल यहाँ पे आ गया वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। दूसरी चीज, एज you know कि असेट साइड और लायबिलिटी साइड का बैलेंस शीट में ऑलवेज बैलेंस सेम होगा, तो यहाँ पे भी मैं वन लाख फिफ्टी थाउजेंड लिख सकता हूँ। तो चलो बैलेंस शीट का टोटल मेरे पास आ गया वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, जो मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। चलो अब आगे क्या दिया है, where cash of rupees ten thousand is included, मतलब इसके अंदर कैश भी इंक्लूड है, तो यहां पे मैं लिख सकता हूं कैश of rupees ten thousand. तो टेन थाउजेंड रुपीज की कैश है वो मैंने यहां पे लिख दी। ओके, तो इससे आपको ये पता चला cash is your current assets. तो करंट असेट्स में और कोई वैल्यू नहीं है, तो यहां पे हम लिख सकते हैं कि जो भी बचा आपका वो क्या हो जाएगा, फिक्स असेट्स। तो आपके पास फिक्स असेट्स कितने रुपए की हो गई, वन लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज की आपके पास फिक्स असेट्स हो गई। ओके, अब दूसरी चीज आपको क्या दी है, तो वन लाख फोर्टी थाउजेंड की फिक्स असेट्स मिल गई। उसके सामने देखो आगे क्या दिया है, net assets of the firm are one lakh rupees. Now what is called as net assets? So net assets, तो यहां पे थोड़ा आपको ध्यान रखना पड़ेगा नेट असेट्स का मतलब क्या होता है। So net assets is equal to total assets minus total liabilities. Okay, तो अब यहां पे मेरे पास टोटल असेट्स है one lakh fifty thousand, net assets मेरे पास है कितनी, वन लाख रुपीस, तो मैंने यहां पे लिख दी है। ओके, सो यहां पे मुझे क्या मिल जाएगा, आपको टोटल लायबिलिटीज मिल जाएगी। तो मैं क्या कर सकता हूं, total liabilities is equal to one lakh fifty thousand minus one lakh rupees. तो टोटल लायबिलिटी कितनी हो गई फर्म की, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। सो ये जो टोटल लायबिलिटी है हम कहां पे लिखेंगे, लायबिलिटी साइड में लिख सकता हूं यहां पे लायबिलिटीज रुपीज फिफ्टी थाउजेंड। अब यहां पे फिफ्टी थाउजेंड की लायबिलिटी हो गई, असेट्स हो गई, करंट असेट्स और फिक्स असेट दोनों हो गई, तो यहां पे बचा क्या, एक ही चीज तो बची, कौन सी, कैपिटल। तो कैपिटल टोटल कितनी हो जाएगी, वन लाख। वो मुझे यहां से पता चल गया क्योंकि one lakh plus fifty thousand the total will become one lakh fifty thousand. Now two partners are there, A and B. पर क्वेश्चन ये है कि इन दोनों की कैपिटल क्या हो रही है वो आपको फाइंड आउट करना है। तो आगे देखो, the ratio of capital and reserves are four is to one. Okay, तो यहां पे भी ये पूरी वन लाख नहीं आएगी, ये वन लाख तो बची, उसमें से भी रिजर्व्स निकलेंगे। तो टोटल आपके पास कितना है, वन लाख है। Now what you need to do, capital plus reserve is equal to one lakh rupees. Now what is the ratio? The ratio is four is to one. तो यहां पे मैं ये कर सकता हूं, कैपिटल के लिए one lakh into four divide by five, मतलब एटी थाउजेंड हो जाएंगे। दूसरा रिजर्व्स के लिए one lakh into one by five, that means twenty thousand हो जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे मेरे पास रिजर्व्स आ गई रुपीस ट्वेंटी थाउजेंड की, और बाकी की जो भी कैपिटल बची तो कैपिटल कितने की हो जाएगी, टोटल एटी थाउजेंड रुपीज की। तो मैंने यहाँ पर रिजर्व्स का भी कैलकुलेशन कर दिया। ये मेरा पहला कैलकुलेशन है। Here I have started with the second calculation. मुझे कैपिटल रिजर्व्स मिल गए। Now I am going for the third one. आगे क्या दिया है, the capital of A is more than the capital of B. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर ए की जो भी कैपिटल होगी उससे बी की कैपिटल, ओके, ट्वेंटी थाउजेंड का डिफरेंस है। ए की कैपिटल में बी की जो भी कैपिटल होगी उससे ट्वेंटी थाउजेंड ज्यादा है। तो लॉस ऑफ रियलाइजेशन अकाउंट भी, रियलाइजेशन अकाउंट भी दिया है twenty thousand and firm is dissolved. So we have to find out on this basis, we have to find out the actual their opening capital. तो कैसे करेंगे? First of all, now the capital of A is twenty thousand more than B. Okay, clear? तो यहां पे क्या कर सकते हैं, you have the total capital. तो टोटल कैपिटल आपके पास है तो उसमें कौन-कौन सी कैपिटल होगी, एस कैपिटल हो जाएगी प्लस बीस कैपिटल होगी। ओके स्टूडेंट्स, तो यहां पे आपके पास टोटल कैपिटल है एटी थाउजेंड रुपीज। ए की capital for example if it is X plus B की कैपिटल क्या हो जाएगी, ट्वेंटी थाउजेंड प्लस एक्स हो जाएगी। ओके, एटी थाउजेंड यहीं पे रखेंगे is equal to two x plus twenty thousand. अब क्या कर सकते हैं, ट्वेंटी को यहां पे लाएंगे तो eighty thousand minus twenty thousand is equal to two x. So finally sixty thousand is equal to two x, so x is equal to thirty thousand rupees. तो यहां पे मुझे एक पार्टनर का मिल गया एक्स, एक्स मतलब कौन, तो यहां पे एक पार्टनर का मुझे मिला है टोटल थर्टी थाउजेंड की capital. Now on that basis I have to make sum of the calculation. कैसे करेंगे वो यहाँ पे देखो, बुक मैं थोड़ी नीचे ला रहा हूं जिससे आपको इसका कैलकुलेशन प्रॉपरली पता चले। अब देखो ए में क्या था, ए की जो भी कैपिटल थी तो एक्स तो था प्लस ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज बी से ज्यादा थे, तो बी का जो भी होगा वो तो एक्स की ही वैल्यू होगी। क्लियर स्टूडेंट्स? तो ए में जो भी एक्स की वैल्यू आई that is thirty thousand plus twenty thousand rupees, so आपका आंसर आ गया फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। क्लियर? और यहाँ पे बी का तो एक्स की वैल्यू था, तो वैल्यू कितनी हो गई thirty thousand only. So make the total of this two, fifty plus thirty is equal to eighty. So the opening capital of A is rupees fifty thousand and opening capital of B is rupees thirty thousand. अब हम क्या कर सकते हैं, ए में लिख सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज और बी में लिख सकते हैं थर्टी थाउजेंड रुपीज। क्लियर स्टूडेंट्स? तो यहाँ पे हमने एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किया, कौन सा वाला, क्वेश्चन नंबर फोर में fifth point. Okay, I hope के यहाँ पे आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। अब हम स्टार्ट करेंगे next question, question number six. Six में क्या दिया है, prepare realisation from question number five. जो भी क्वेश्चन नंबर फाइव है, मतलब ये, यहां से हमें क्या करना है, रियलाइजेशन अकाउंट प्रिपेयर करना है, तो वो प्रिपेयर करते हैं। चलो ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे मैंने रियलाइजेशन अकाउंट प्रिपेयर किया है एज पर क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब क्वेश्चन सिक्स में क्या लिखा है यहाँ पे देखो, prepare realisation account from the question number five. Question number five का सॉल्यूशन हमारे पास यहाँ है। कौन कौन सी चीजें हैं, capital, liabilities, reserves, fix asset, cash, ये सारी चीजें यहाँ पे ऑलरेडी हमारे पास है। तो अब करेंगे क्या, उसकी पहले से एंड तक प्रॉपरली देखना, आपको रियलाइजेशन भी अकाउंट प्रॉपरली आ जाएगा। तो उसको देखो, सबसे पहले आपको क्या करना है, रियलाइजेशन जो भी अकाउंट होगा आपका, वहां से डिटेल्स उठा के दूसरे Accounts में रखनी है। कैसे, जैसे कि ये आपकी बैलेंस शीट है, तो बैलेंस शीट में यहां पे क्या दिया है, फिक्स असेट्स। फिक्स असेट्स को हम रियलाइजेशन अकाउंट में सबसे पहले कहां पे लिखेंगे, हम उसको डायरेक्टली लिखेंगे रियलाइजेशन अकाउंट में डेबिट साइड। ओके, ये बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट की असेट साइड, असेट साइड को उठा के हम रख देंगे सीधी रियलाइजेशन में डेबिट साइड। तो यहां पे मैंने लिखा to assets, to assets account rupees one lakh forty thousand. Clear? अब दूसरी चीज हमें क्या करनी है, जैसे हमने यहां से असेट्स उठाई वैसे यहां से हम क्या करेंगे, लायबिलिटी को उठाएंगे। Liability capital and liability side है, उसको उठा के हमने रखना है यहां पे क्रेडिट साइड पे। क्रेडिट साइड पे लिखेंगे बाय लायबिलिटीज अब लायबिलिटीज की वैल्यू कितनी दी है, 50,000 रुपीज। अब ये चीज बहुत अच्छे से अपने माइंड में डाल देना, वो क्या है कि जो भी हमारी लायबिलिटी होगी at the time of dissolution we have to pay it anyhow. इसका मतलब क्या हुआ, जो भी 50,000 रुपीज की हमारी लायबिलिटीज है उसको हमें तो पे करना ही पड़ेगा। अगर पे करते हो तो यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे लिखेंगे क्या, to cash account, to cash account, क्योंकि अमाउंट आप कैसे पे करोगे, by the way of cash. और यहाँ पे लिखेंगे लायबिलिटीज पेड, आपने जो भी लायबिलिटी थी आपके 50,000 रुपीज की वो पे कर दी। क्लियर? देन सेम वे यहां पे लिखेंगे बाय कैश अकाउंट और जो भी आपकी असेट्स है, now you have to pay the value of the assets, yes और नो? सो असेट्स पेड यहां पे लिखेंगे। ओके, सो असेट्स पेड लिखो या तो फिर realisation value of assets. Okay, यहाँ पे वो प्रॉपर वर्ड लिखते हैं रियलाइजेशन वैल्यू। क्लियर? तो ये जो टोटल 1,40,000 है उसकी जो भी अमाउंट रियलाइज होएगी वो यहाँ पे लिखेंगे, पर वो तो हमें कहा ही नहीं है कि कितने आने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने अभी यहाँ पे एक जगह छोड़ दी। पर अगर आप क्वेश्चन नंबर 5 देखो तो उसमें ऐसा लिखा है कि loss of realisation account is 20,000। इसका मतलब क्या हुआ, लॉस रियलाइजेशन का हम यहाँ पे लिखेंगे लॉस आपके पास ऑलरेडी है 20,000 रुपीज का। So this loss is going to be distributed among the partners. तो यहाँ पे लिखेंगे बाय कैपिटल अकाउंट, और रेशियो कोई भी नहीं दिया है तो क्या करेंगे, वन इज टू वन के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। Now who are the partners, the partners are A and B. So दोनों पार्टनर 10,000 10,000 रुपीज लेके आएंगे। चलो ये पता चला। अब क्या कर सकते हैं, आपके पास लॉस भी आ गया, सब कुछ है, तो आपको सिर्फ करना है यहाँ पे टोटल, दोनों साइड का टोटल करो, किस साइड का ज्यादा हो रहा है, इस साइड का ज्यादा है। 140 प्लस 50 दैट मीन्स 1,90,000 रुपीज। यहाँ पे भी मैंने रख दिया 1,90,000 क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी लॉस जो आ गया है वो हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। Then what the amount is left, so 20 plus 50 that means 70,000। 1,90,000 में से 70,000 निकालो तो उसका मतलब क्या हुआ, जो अमाउंट बची, कितने रुपए की बची, 1,20,000 रुपीज, वो आपने जो 140 की असेट्स है उसको 120 में रियलाइज किया होगा। क्लियर स्टूडेंट्स? तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे इसका पूरा कैलकुलेशन देख लो। क्या किया, सबसे पहले मैंने फिक्स असेट्स को यहाँ से उठा के यहाँ पे रखा, ओके, असेट साइड से उठा के मैंने डेबिट साइड पे रखा।
देन वैसे ही हमने क्या किया, लायबिलिटीज को यहाँ से उठा के हमने कहाँ पे रखा, ये जो बैलेंस है वो कैपिटल एंड लायबिलिटी साइड का है, वो उठा के हमने रखा यहाँ पे, ये रखा। प्लस लायबिलिटी को आपको सेट ऑफ करना ही पड़ेगा, इट इज कंपलसरी। तो लायबिलिटी मैंने कैश में पेड कर दी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। तो ये दोनों पॉइंट चले गए। अब बचा क्या आपके पास, बचा जो असेट्स है उसको आपको सेट ऑफ करना है। असेट्स की सेट ऑफ वैल्यू नहीं दी है पर लॉस दिया था, लॉस रियलाइजेशन अकाउंट का यहाँ पे लिखेंगे, प्रॉफिट होगा तो यहाँ पे लिखेंगे। ओके, रेशियो नहीं है तो हम क्या करेंगे, one is to one, that means equal proportion में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ट्वेंटी थाउजेंड का लॉस था, टेन टेन थाउजेंड में डिस्ट्रीब्यूट किया, लॉस आ गया मतलब सम यहाँ पे खत्म हो गया। मैंने दोनों साइड का टोटल किया, इस साइड का ज्यादा आया वन लाख नाइन्टी थाउजेंड, यहाँ पे भी वन नाइन्टी रखा, उसमें से मैंने ये दोनों वैल्यू माइनस की, तो अल्टीमेटली आपने जो वन लाख फोर्टी थाउजेंड की असेट्स थी वो कितने में दी होगी, वन ट्वेंटी में। तो आपकी रियलाइजेशन वैल्यू यहाँ पे वन ट्वेंटी होगी। So this is realisation account. I hope you have understood it. ये खत्म होते के बाद हम करेंगे next example start. Let's see that. Now let us see question number 4 में point number 7. Total assets of the firm at the time of dissolution is rupees 2 lakh. आपके फर्म की वैल्यू टोटल असेट्स कितनी है, 2 lakh rupees. Out of which 40% are your current assets including cash of rupees 10,000. मतलब इसमें से 40% आपकी क्या है, करंट असेट्स है। उसमें भी 10% आपके पास क्या है, जो भी बचा वो आपकी हो जाएगी करंट असेट्स। 10,000 की कैश है, बाकी की निकालो तो करंट असेट्स मिल जाएगी। क्लियर? अब 120% realized for fixed assets while 80% has realized for the current assets. You have to pass the general entry. Important one, ठीक से देखना। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपको क्या बोला है, टोटल असेट्स की वैल्यू है 2 लाख। यहां पे मैंने लिख दिया टोटल असेट्स रुपीस 2 लाख। अब बच्चों इसको बहुत अच्छे से समझो। सबसे पहले क्या किया है, फोर्टी थाउ-, फोर्टी परसेंट जो है वो करंट असेट्स है। इसका मतलब क्या हुआ, इसको दो प्रपोर्शन में जब आप डालोगे तो करंट असेट्स आपके पास कितनी है, 40% की। तो फिक्स असेट्स जो हुई वो कितनी हो जाएगी, अल्टीमेटली 60% हो जाएगी। यस और नो? ओके, सो अब जो टोटल असेट्स है 2 लाख की, उसके 40% करो तो कितने आए, तो आपको यहाँ पे वैल्यू मिल गई 80,000 रुपीस। वैसे ही माइनस करके इक्वल टू करने के पर आपको फिक्स असेट्स की मिल गई 1,20,000 की वैल्यू। नाउ Among this current assets में भी दो चीजें हैं, एक है आपकी ऑलरेडी जो कैश है वो, क्योंकि कैश की तो हम कोई भी रियलाइजेशन वैल्यू नहीं देते। कैश कितनी है आपके पास, टेन थाउजेंड रुपीज की, तो बाकी जो भी बचा that will become your other current assets. कितना का बचा, सेवेंटी थाउजेंड रुपीज का। ये मैंने यहां पे कैलकुलेशन कर दिया। Now the question starts from here, यहां से क्वेश्चन स्टार्ट होगा। ध्यान से देखिए बच्चों, देखिए तो क्या दिया है कि जो भी आपकी असेट्स है उसके 120% रियलाइज हो रहे हैं एज अ फिक्स असेट्स। मतलब टोटल असेट्स कितनी की है, 120 की, जो फिक्स असेट्स है वो उसके 120% मिल रहे हैं। मतलब ये जो असेट्स है उसके आपको कितने मिल रहे हैं यहाँ पे, one lakh forty four thousand rupees. मैंने इसलिए इसको अलग पेन से रखा, क्यों? क्योंकि आपने क्या किया, उसमें 120% ऐड कर दिए। कितने, 120%। नाउ ये जो आपकी करंट असेट्स है 70,000 की, उसकी आपको क्या मिल रहा है, 80% ही रिवैल्यू रियलाइज हुई है, तो इसके 80% करो तो इसके आपको मिलेंगे 56,000 रुपीज। करंट असेट्स के यहाँ पे आपको कितने मिलेंगे, 56,000 रुपीज। सो यहाँ पे मैंने क्या किया, प्लस 80% किया जो मुझे एग्जाम्पल में दिया है। तो यहाँ पे 120 की असेट्स आपको 144 मिलेंगे, यहाँ पे 70,000 की करंट असेट्स यहाँ पे इसको आपको मिल जाएंगे 56,000 रुपीज। तो इसको हम प्रॉपरली समझेंगे और इसका कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है। चलो तो अब जनरल एंट्री देनी है, तो जनरल एंट्री कैसे देंगे वो देखो बच्चों। यहां से मैं बुक हटा रहा हूं जिससे ये थोड़ा कंजस्टेड ना हो और आपको प्रॉपरली पता चले। तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, रियलाइजेशन में जो जो चीजें मुझे डालनी है उसके हिसाब से मुझे कैलकुलेशन करना पड़ेगा। सो, सबसे पहली एंट्री मेरी क्या हो जाएगी, रियलाइजेशन। जैसे प्रीवियस एग्जांपल में हमने क्या किया था, रियलाइजेशन अकाउंट में डेबिट साइड दोनों वैल्यू लिखी थी, तो यहां पे भी मैं वही करूंगा। जो आपके पास 120 और 70 है, इन दोनों का टोटल करो तो 120 प्लस 70 कितना हुआ, 1,90,000। ये मैंने डेबिट कर दिए, क्लियर। तो क्रेडिट साइड पे क्या आ जाएगा, to fix assets and to current assets account.
क्लियर? ओके, 119 में से 1,20,000 आपकी फिक्स असेट्स है और 70,000 रुपीस की आपके पास कौन सी असेट्स है? करंट असेट्स। दूसरी चीज, अब इनकी वैल्यू जो रियलाइज हुई तो वो आपको कितने मिले? 1,44,000 एंड 56,000। पैसे आए हैं तो कौन सा अकाउंट डेबिट होगा? कैश और बैंक अकाउंट डेबिट, क्योंकि पैसे आए, money comes into business, debit what comes in, real assets का रूल जो होता है वो। देन टू विच अकाउंट, तो रियलाइजेशन अकाउंट यहाँ पे डेबिट है, यहाँ पे क्रेडिट करेंगे। So to realisation account rupees 2 lakh. तो ये हो गई आपकी जनरल एंट्री और यहाँ पे हमारा कंप्लीट हुआ एग्जाम्पल नंबर 4 के point number 5, 6 and 7। That's all for today. Thank you so much and जय हिंद।